आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, यह एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सेजल। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। निर्भया के कांड के बाद कानूनी बदलाव तो हुए पर उन पर अमल नहीं हो सका। स्वाति मालीवाल। किसी और के झगड़े में हुआ छात्र का मर्डर, बाइक सवार छह बदमाशों ने बीच सड़क मारी थी गोली। निर्भया के माता-पिता ने कहा देश में महिलाओं के प्रति कम नहीं हुई है क्रूरता। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। निर्भया कांड के बाद कानूनी बदलाव तो हुए पर उन पर अमल नहीं हो सका। स्वाति मालीवाल। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने निर्भया कांड के बाद आए कानूनी बदलाव पर चर्चा करते हुए कहा कि बीते एक दशक में यौन उत्पीड़न व महिलाओं के साथ होने वाले अपराधों के खिलाफ कानून तो बने, लेकिन दुख इस बात को देखकर होता है कि उन कानूनों को अमल में नहीं लाया जा सकता है। हालांकि सामाजिक चेतना आई है और महिलाएं शर्म को छोड़कर अपने ऊपर होने वाले अत्याचारों के खिलाफ शिकायत कर रही है, लेकिन सिस्टम खराब है जो उनके मनोबल को तोड़ रहा है। आयोग में शिकायतकर्ता महिलाओं की संख्या में इजाफा हुआ है। मालीवाल ने कहा कि निर्भया कांड के बाद एक सौ इक्यासी महिला हेल्पलाइन को शुरू किया गया है, साथ ही वन स्टेप सेंटर बनाए गई है। यही नहीं, यदि कोई पुलिसकर्मी पीड़िता की एफआईआर दर्ज नहीं करता तो उस पुलिसकर्मी के खिलाफ एफआईआर दर्ज की जाती है। इसी तरह साल दो हज़ार अठारह में जब मैं अनशन पर बैठी तो छोटे बच्चों के साथ होने वाले यौन उत्पीड़न पर फांसी की सजा का कानून बना, लेकिन उसके लागू नहीं किया जा सका। हाल यह है कि एक आदमी किसी स्त्री के साथ बलात्कार करता है तो बाद में पूरा सिस्टम भी उसका बलात्कार करती है और उसकी शिकायत त्वरित कार्रवाई न होने से एक नंबर बनकर रह जाती है। पीड़िता का सामाजिक हनन होता है और कई बार सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग का शिकार भी बनना पड़ता है। मालीवाल ने बताया कि आयोग का सोशल मीडिया सेल बहुत सजग होकर काम कर रहा है, लेकिन पुलिस का साइबर क्राइम हर के मामले को हल्के में लेता है। यही वजह है कि ऑनलाइन मिलने वाली धमकियों या अपराधों को पुलिस गंभीरता से नहीं लेती। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। किसी और के झगड़े में हुआ छात्र का मर्डर, बाइक सवार छह बदमाशों ने बीच सड़क मारी थी गोली। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में बीते शुक्रवार की देर शाम एक अठारह साल के छात्र की गोली मारकर हत्या कर दी गई। दो बाइक में सवार होकर आए छह युवक ने ही बीच सड़क घटना को अंजाम दे दिया और मौके से फरार हो गए। गोली नाबालिग के जबड़े में लगी और सिर को चीरते हुए निकली गई। आरोपी सभी नाबालिग बताए जा रहे हैं। घटना शुक्रवार शाम मुरार इलाके में छह नंबर चौराहा की है। इस घटना में जिसकी मौत हुई है उसका नाम इमरान खान है। बताया जा रहा है कि वह रैपिडो राइडर का काम कर अपने घर का खर्चा चलाता था। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार उसका साथी प्रिंस उसे अपने साथ दोस्त की बर्थडे पार्टी में लेकर गया था, जहां पहले ही मौजूद अन्य दोस्त के पास किसी अरविंद नाम के लड़के का फोन आया। उसने कहा कि हिम्मत है तो छह नंबर चौराहा पर आकर मिल। प्रिंस इमरान और उसके कुछ दोस्तों यहां पहुंचे। इस दौरान प्रिंस और उसके अन्य दोस्त तो भागने में कामयाब रहे, लेकिन इमरान को बदमाश युवकों ने घेर लिया और उस पर फायर कर दिया। इमरान की मौके पर ही मौत हो गई। वहां मौजूद लोगों ने उसे अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित किया। छात्र की हत्या के बाद मौके पर पहुंचे पुलिस ने जब सीसीटीवी फुटेज देखने का प्रयास किया तो वहां पर एक बैग नजर आया। बैग में कुछ किताबें रखी हुई थी। इन किताबों पर लिखे नाम से मृतक की पहचान हुई, लेकिन जांच के दौरान पता चला कि यह किताबें तो किसी अन्य व्यक्ति की है। जब उसे फोन लगाया गया और पूछताछ की गई तो हत्या का खुलासा हुआ। दरअसल जो बैग पुलिस को मिला था वो प्रिंस का था। पुलिस को लगा मृतक का नाम प्रिंस ही है, लेकिन जब बैग के अंदर से मिले कांटेक्ट नंबर पर पुलिस ने कॉल किया तो फोन प्रिंस के पापा ने उठाया और बताया कि उनका बेटा तो सही सलामत है। तब पता पड़ा कि जो शव यहाँ पड़ा है वो प्रिंस का नहीं बल्कि इमरान का है। आपस में दोस्तों के विवाद में किसी दूसरे की युवक की हत्या हो गई। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। निर्भया के माता पिता ने कहा, देश में महिलाओं के प्रति कम नहीं हुई क्रूरता। 16 दिसंबर 2012 को दिल्ली की सर्द रात में जिस निर्भया कांड ने पूरे देश को झकझोर दिया था, आज उसकी बरसी है। दरिंदगी करने वाले छह दोषियों में से चार को फांसी की सजा मिल चुकी है। एक ने आत्महत्या कर ली और एक जो नाबालिग था वह रिहा होकर आम आदमी की जिंदगी जी रहा है। 11 साल बीतने के बाद भी निर्भया के परिजनों को उसकी याद आती है। वे कहते हैं कि महिलाओं के खिलाफ अपराधों की संख्या कम नहीं है, बेटियों से अभी भी क्रूरता हो रही है। हालांकि दोषियों की फांसी के बाद उन्हें शांति मिली है। निर्भया के पिता ने कहा कि आरोपियों को फांसी मिलने से पहले मेरे मन में जो मलाल था वह अब समाप्त हो चुका है। उन्होंने देश की बेटियों को अपने पैरों पर खड़े होने की बात कही है। उनका मानना है कि जिस एक नाबालिग को बरी किया गया उसे ईश्वर से बचाया। वे कहते हैं कि कोरोना काल से पहले निर्भया को याद करने के लिए कई तरह के कार्यक्रम होते थे और उसमें वे शामिल होते थे, लेकिन अब कोई कार्यक्रम नहीं होता। केंद्र सरकार की रिपोर्ट बताती है कि निर्भया फंड बनने के बाद से लगातार राज्य सरकार को विभिन्न योजनाओं के लिए इस फंड से धनराशि उपलब्ध कराई है। इसके लिए केंद्र सरकार ने एक उच्च स्तरीय समिति का भी गठन किया है। इस समिति मंत्रालय और वरिष्ठ आईएएस अधिकारियों को शामिल किया गया है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए Play Store MNS news TV apps download करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं www.mnsnewstv.com पर। अब वक्त तो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।